तो दोस्तों अगर आप भी अपने फ़ोन में jio true 5G activate करना चाहते हैं और आप अपने फ़ोन में नहीं कर पा रहे हैं, आपके फ़ोन में नहीं हो रहा है और यहाँ पर आपके फ़ोन में जो 4G लिख के आ रहा, 4G चल रहा है, तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको एक सिंपल सी ट्रिक बताएंगे। इससे दोस्तों आप बड़ी ही आसानी से अपने फ़ोन के अंदर jio true 5G activate कर सकते हैं, चालू कर सकते हैं और उसके बाद दोस्तों आप अनलिमिटेड डाटा का मज़ा ले सकते हैं, बिल्कुल हाई स्पीड, और आप कितना भी डाटा यूज कर लें तो आपको डाटा की कोई भी टेंशन नहीं होगी। दो जी बी, चार जी बी, दस जी बी, मतलब आप जितना चाहें उतना डाटा यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप भी अपने फ़ोन में jio true 5G use नहीं कर पा रहे हैं, एक्टिवेट नहीं कर पा रहे हैं या आपके फ़ोन में नहीं हो रहा है, तो आज की वीडियो को आप पूरा एंड तक देखिए, उसके बाद आप बड़ी ही ईजिली अपने फ़ोन में कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करें उससे पहले आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, उसके बाद सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। अब इतना करने के बाद दोस्तों आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जाना, कमेंट बॉक्स में आपको nice video, awesome, very good, very nice लिख के सेंड कर देना है। उसके बाद आपको बैक आना, उस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करना है। आप जैसे इतना कुछ कर लेते हैं, चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों अपने फ़ोन में jio true 5G activate करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको प्ले स्टोर में जाना है और अगर आप माई जियो एप्लीकेशन आपके फ़ोन में नहीं है तो आपको यहाँ पर माई जियो जो है सर्च करना है और उसे आपको डाउनलोड कर लेना है इस तरीके से। तो हमारे फ़ोन में है तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ, आपको डाउनलोड करके ओपन करना है। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और नंबर डालने के बाद जो है आपके पास ओटीपी आ जाएगा और ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा। तो आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस दिखाई देगा। अब यहाँ पर ऊपर आपको सर्च का ऑप्शन दिखाई दे रहा, तो यहाँ पर आपको आना और यहाँ पर आपको सर्च करना है ट्रू, इस तरीके से आपको ट्रू और 5G, इस तरीके से आपको true 5G लिख के सर्च करना है। अब जैसे ही आप true 5G लिख के सर्च करेंगे यहाँ पर आपको true 5G की सेटिंग मिलेगी, तो इस पर आपको आना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसा यूजर इंटरफेस दिखाई देगा और यहाँ पर चेक 5G readiness की सेटिंग मिलेगी, तो इस पर आपको टैप करना है। अब यहाँ पर आप जैसे दोस्तों टैप करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ ऑप्शन आ जाएंगे। जो सबसे पहले दो ऑप्शन आएंगे, जियो welcome offer और ये सेकंड वाला, तो ये दोनों टिक हो जाएंगे। अब थर्ड नंबर पर ये पूछ रहा है कि is your handset on latest software version. अब क्या होता है दोस्तों, बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि अपने फ़ोन में true 5G activate करने जाते हैं, लेकिन उनका फ़ोन अपडेट नहीं होता क्योंकि वो कभी भी अपने फ़ोन के सॉफ्टवेयर को अपडेट ही नहीं करते हैं। तो दोस्तों अगर आपके फ़ोन का भी सॉफ्टवेयर पुराने वर्जन का है, अपडेट नहीं है, तो फिर आप अपने फ़ोन में true 5G नहीं चला पाएंगे। तो सबसे पहले अगर आपका फ़ोन अपडेट नहीं है तो आपको अपडेट now पर क्लिक करना है और इसे अपडेट कर लेना है।
लेकिन हमारा जो है सॉफ्टवेयर अपडेट है तो मैं I have updated पर क्लिक करूंगा। आप जैसे आप यहां पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं लिख के आ चुका great you are 5G ready. अब दोस्तों यहाँ से आपको क्या करना है कि बाहर निकल आना है। अब यहाँ से आपको बाहर निकल आना है। बाहर निकल आने के बाद आपको एक सेटिंग और करनी है, अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है और सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर आपको जो है सिम एंड नेटवर्क की सेटिंग में जाना है। उसके बाद जिस भी जियो की सिम में चलाते हैं internet उस पर आपको टैप करना है और नीचे आपको प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप की सेटिंग मिलेगी तो यहाँ पर आना है और यहाँ पर आपको two G, three G, four G पर सेट होगा तो इसे आपको फोर जी, फाइव जी ऑटो पर सेट कर देना है या फाइव जी ओनली उस पर सेट कर देना है और उसके बाद बैक आना है। अब चलिए दोस्तों मैं एक बार फिर से अपना माई जियो एप्लीकेशन जो है ओपन करता हूँ और अब दोस्तों मैं अपना माई जियो एप्लीकेशन ओपन किया और यहाँ पर दोस्तों हमारा फ़ोन नंबर इस पर टैप करता हूँ और यहाँ पर आप देखते हैं फाइव जी ट्रायल unlimited लिख के आ चुका है और यहाँ पर भी दोस्तों फाइव जी एक्टिवेट हो चुका है। तो बस दोस्तों इस तरीके से आप बड़ी आसानी से अपने phone mein 5G unlimited जो है ट्रू 5G activate कर सकते हैं और फिर आप आराम से जो है 5G high speed internet चला सकते हैं। तो दोस्तों यही था इस वीडियो में। वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.